यहाँ पर पवन कल्यान का स्टार्डम और मायाबती का संगठा निश्चित तौर पर भाजपा और कॉंग्रेस और दूसरे दलों के लिए आंध्रा और तिलंगाना में निश्चित तौर पर मुसीबत ख़़ी कर सकता है तो यहाँ पर दोनों साथ आएं 2014 में इन्होंने अपनी पार्टी बनाई जन सेना पार्टी साउत में सुपर स्टार हैं इनकी फिल्में हर फिल्में लगबख सूपर डूपर हिट रहती हैं साउत में 2014 में अपनी पार्टी बनाई और युवाओं के बीच तब ये बड़े लो होते हैं उस तिरह से जब किसी पार्टी की बैठक हो तो वहाँ पर रास्टगान होना चाहिए तो यहाँ पर पवन कल्यान ये कह रहे हैं कि माया वती 2019 में देश की प्रधान मंत्री बने ऐसी उनकी मरशा है इक्षा है इसलिए वो साथ आए हैं पवन कल्यान साउथ के आप कह सकते हैं इसमें कोई डाउट नहीं है कोई संदे नहीं है कि साउथ के अमिताब बच्चन है सुपर स्टार हैं बहुत लोग प्री हैं कई फिल्में इन्होंने की हैं और इनकी फिल्में सुपर डूपर हिट रहती हैं जिस तरह से रजनिकान चन्नई में बहुत लोग प्री हैं और साउथ में लोग प्री हैं उसी तरह से अगर आंध्रा और तिलंगना की बात की जाए तो आंध्रा और तिलंगना में पवन कल्यान का बहुत वर्चस्व है इन्होंने 2014 में अपनी पार्टी बनाई पवन कल्यान साउथ के अमिताब बच्चन है, सुपरस्टार है और जन सेना इनकी पार्टी का नाम है और अब ये बस्पा के साथ है यानि दो राज्यों में आप आंध्रा की बात कर लीजिए और आप तिलंगना की बात कर लीजिए यहां पर बस्पा और जन सेना दल जो की पवन कल्यान का दल है वो दोनों साथ चुनाओ लड़ेंगे और 2019 में नए चेहरो को मौका मिले युवा राजनीत में आए ये तो मायवती ने कहा लेकिन पवन कल्यान ने ये कहा कि मायवती हमारे देश की प्रधान मंत्री हो ऐसा उन्होंने बयान पहले ही दिया